नमस्कार welcome to my YouTube channel smile stock market. First time visit कर रहे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को हिट करके ज़रूर ऑल भी सेलेक्ट कर लीजिए। लेटेस्ट वीडियो की बात करें Sumitomo chemical से रिलेटेड वीडियो आ चुका है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और एंड स्क्रिप्ट में मिल जाएगी। ज़रूर इस वीडियो को स्टडी करना ना भूलें। तो फ्रेंड, आज अपन एक स्टॉक के बारे में बात करेंगे, इसका बिज़नेस क्या है तो सब कुछ डिटेल में एनालाइज करेंगे। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, ये स्टॉक मेरे पास अभी तक मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है, बट मैं इसको सोच रहा हूँ कि इन फ्यूचर ऐड करूँगा, तो इसलिए मैंने स्टॉक को वॉच लिस्ट में ऐड करके रखा है। आप भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट की नहीं है, क्योंकि स्टॉक में जब भी गिरावट देखने को मिलती है तो भयंकर गिरावट भी देखने को मिल जाती है। बट कंपनी की बात करें तो अपने सेक्टर का लीडर देखने को मिल जाता है। और आपको पता ही है, जितना ज़्यादा रियल एस्टेट का बिजनेस बढ़ रहा है, डेफिनेट इस कंपनी का भी बिजनेस बढ़ते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि अपने कंपनी मतलब जो मार्केट में सबसे बड़ा लीडर कहलाता है। बात करेंगे कंपनी कौन सी, तो कजारिया सेरेमिक्स करके इसको बोला जाता है। तो कंपनी करती क्या है, तो कंपनी का बिजनेस स्टाइल से रिलेटेड देखने को मिल जाता है। कंपनी के अलग अलग प्रोडक्ट्स हैं, तो देख सकते हैं इनका ब्रांड एम्बेसडर अक्षय कुमार देखने को मिल जाता है। बात करेंगे कंपनी की किस टाइप की टाइल्स से आती है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि bathroom, kitchen, living room, outdoor, मतलब हर चीज के लिए अलग अलग कंपनी का टाइल्स अवेलेबल है। तो इसमें आपको कोई साइज वाइज चेक करना हो तो जरूर आप इस कंपनी की वेबसाइट जाके हर साइज में भी देख सकते हैं। कंपनी के अलग अलग डेस्टिनेशन दिखाया है कि कंपनी का हर हॉल में अपस्टेयर्स में किस टाइप्स की केमिकल मतलब किस टाइप्स की टाइल्स यूज होती है। तो इस टाइप से कंपनी को अगर आपको डिटेल में एनालाइज करना है तो जरूर कंपनी के अगर वेबसाइट विजिट करा करें, क्योंकि इसमें सब कुछ दिया रहता है कि कंपनी का बिजनेस किस टाइप से है, कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है, कंपनी कहाँ का बिजनेस कर रही है, कंपनी कहाँ बिजनेस को बढ़ाना चाह रही है, ये सब चीज़ आपको कंपनी की वेबसाइट में ही देखने को मिलेगी। तो इसलिए कंपनी की वेबसाइट, कोई भी स्टॉक को बाय करने से पहले कंपनी की एक बार वेबसाइट और एक बार स्क्रीनर में जरूर विजिट करा करें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो देख सकते हैं कंपनी के अलग अलग शोरूम्स भी देखने को मिल जाते हैं। तो कंपनी मेन बिजनेस जो है कंपनी का है टाइल्स से रिलेटेड देखने को मिल जाता है। बट कंपनी की अभी बात करें तो कंपनी मतलब जो प्लाईबोर्ड्स में भी अपना बिजनेस करने जा रही है, तो डेफिनेटली ये कंपनी फ्यूचर ओरिएंटेड है, कंपनी का बिजनेस फ्यूचर में बहुत अच्छा हो सकता है। तो बात करेंगे कंपनी की, तो लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक सेरेमिक्स के tiles in India is the manufacturing outsource and the trade ceramics मतलब टाइल्स बनाती है। It's a brand name कौन सा, कजारिया के नाम से इसका ब्रांड नेम देखने को मिल जाता है। कंपनी के सैनिटरी वेयर भी देखने को मिल जाते हैं। कंपनी की बात करें तो कंपनी देख सकते हैं यहाँ पे प्लाईबोर्ड से भी मैन्युफैक्चरिंग करना स्टार्ट कर दी 2018 से। तो कंपनी का बिजनेस मतलब कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स कहाँ कहाँ है, तो यहाँ पढ़ सकते हैं यूपी में है, राजस्थान में, राजस्थान में दो देखने को मिल जाते हैं, आंध्र प्रदेश में भी देखने को मिल जाता है। कंपनी कितने मिलियन स्क्वायर फीट मीटर में कितना बनाती है, तो देख सकते हैं four nine point two million square feet metre में कंपनी का प्रोडक्शन देखने को मिल जाता है। तो कंपनी का बिजनेस अलग अलग है। कंपनी का अभी प्लाईवुड्स का भी ऐड करा तो डेफिनेट अगर कंपनी का बिजनेस भी ग्रोथ रही, कंपनी की प्रोडक्ट्स की डिमांड रही, तो इन फ्यूचर ये कंपनी और भी बड़ी होते हुए देखने को मिल जाएगी। बात करेंगे कंपनी का भी की मार्केट कैप की, तो उन्नीस हजार करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिल जाता है। करंट प्राइस की बात करें स्टॉक की, तो बारह रुपए के आसपास देखने को मिल जाता है। हाई की बात करेंगे 52 वीक तो तेरह सौ अस्सी रुपए के आसपास और लो की बात करें आठ सौ अस्सी रुपए के आसपास का देखने को मिलता है। पी रेशो की बात करें 46.2 का है। बुक वैल्यू की बात करें 133, डिविडेंड की बात करें कंपनी साल भर में कितना डिविडेंड देती है, 0.89 का कंपनी डिविडेंड देती है। आरओसीई की बात करें 24.5 का, आरओई की बात करें 18.9 का, फेस वैल्यू की बात करें तो 1 है, तो फेस वैल्यू की 1 है तो मतलब कंपनी इन फ्यूचर कभी भी split नहीं देगी, bonus ही दे सकती है कंपनी। बात करेंगे कंपनी के प्लेज की, मतलब कोई भी शेयर गिरवी तो नहीं रखा, तो देख सकते हैं यहाँ पे मतलब कि प्लेज में एक जीरो देखने को मिल रहा है, तो मतलब प्लेज जीरो है, मतलब कंपनी ने एक भी शेयर गिरवी नहीं रखा, तो अच्छी बात है। एफआईएस होल्डिंग की बात करें तो एफआईएस करीब 19% की होल्डिंग रखते हैं, डीएस की बात करें 22%, प्रमोटर 47 और पब्लिक की बात करें 10% के आसपास देखने को मिल जाता है। कंपनी की अच्छाइयां ही देखने को मिल रही, कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री देखने को मिल रही, company is expected to give quarterly result, company has a maintain a healthy dividend देती है कंपनी, सोच सकते हैं कंपनी की अच्छी देखने को मिल जाती है। कंपनी की पीयर्स की बात करें, कंपनी कंपनी के कॉम्पिटिटर की, तो देख सकते हैं कंपनी का कॉम्पिटिटर बहुत ही छोटे छोटे देखने को मिल जाते हैं। कंपनी कजारिया की बात करें करीब आप बोल सकते हैं बीस हजार करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिल जाता है, जो उसके बाद कंपनी आती है उसका साढ़े सात हजार करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। तो सोच सकते हैं कि बहुत ही बड़ी कंपनी है, अपने सेक्टर का लीडर है, तो डेफिनेट कभी भी कोई भी बड़ा इन्वेस्टमेंट आता है, एफआईएस बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन जो इन्वेस्टमेंट करते हैं वो सेक्टर के लीडर को पकड़ते हैं, तो डेफिनेट इन स्टॉक में बहुत ही ज्यादा पैसा आता है, तो जरूर स्टॉक को अपने फोकस में रख सकते हो। बात करेंगे कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट की, तो कंपनी का बिजनेस कैसा वो भी देखना इंपॉर्टेंट रहता है। तो देखते हैं जून से अभी तक का बिजनेस कैसा चल रहा है। तो लास्ट जून की बात करें जो कंपनी का बिजनेस था आप बोल सकते हैं 600 करोड़ के आसपास था, और अभी की बात करें 1000 करोड़ के आसपास का बिजनेस देखने को मिल रहा है, मतलब कंपनी की सेल्स देखने को मिल रही है। कंपनी की लास्ट क्वार्टर की बात करें तो 1100 करोड़ के आसपास का कंपनी की सेल्स देखने को मिल रही थी। बात करेंगे ये तीन क्वार्टर में तो कंपनी ने एक ती, तीन एक हजार के ऊपर ही बिजनेस दिखाया, बट इसके पहले की बात करें तो कंपनी तीन डिजिट में ही बिजनेस करती थी। तो देख सकते हैं अभी के जो कंपनी का बिजनेस है उसमें ग्रोथ देखने को मिल रही, कंपनी की सेल्स अप स्ट्रेंथ में देखने को मिल रही है। बात करेंगे कंपनी की ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो देख सकते हैं जो company operating profit last year 80 का था और अभी का बात करें तो 154 के आसपास देखने को मिल रहा है। लास्ट टाइम की बात करें को लास्ट क्वार्टर की 166 और बीच में तो 184 तक कंपनी ने हाई लगाया था ऑपरेटिंग प्रॉफिट का। मार्जिन की बात करें तो कंपनी का पहले 14 था, फिर 19, 17, 15, अभी की बात करें तो 15% के आसपास के मार्जिन देखने को मिल रहे हैं। ये अप्स एंड वो डाउन रहते हैं क्योंकि मार्जिन डिपेंड करता है रॉ मटेरियल महंगा है कि सस्ता है। डेफिनेट मटेरियल इस टाइम अभी डाउन होते हुए देखने को मिल रहा है, इन्फ्लेशन थोड़ा कंट्रोल में आते हुए देखने को मिल रहा है इंडिया में, तो डेफिनेट इनके मार्जिन फिर से आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। बात करेंगे कंपनी का नेट प्रॉफिट, सारे एडजस्टमेंट के बाद जो कंपनी को इन हैंड प्रॉफिट बचता, तो लास्ट ईयर की बात करें कंपनी इकतालीस करोड़ कमाती थी और लास्ट क्वार्टर की बात करें 97 करोड़ और अभी की बात करें 93 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो अच्छी बात है, कंपनी का प्रॉफिट भी अच्छा मेंटेन है। पहले की बात करें जो कंपनी पहले बीच में तो अब एक करोड़ तक भी गई थी, एक सौ इकतीस, एक मतलब देख सकते हैं 130 करोड़ के आसपास। तो प्रॉफिट्स में अप्स एंड डाउन्स देखने को मिल जाते हैं क्वार्टरली बेसिस। बट बात करेंगे profit and loss yearly basis तो कंपनी का यहाँ पे देखेंगे तो जो जो कंपनी 2011 में साढ़े नौ सौ करोड़ का बिजनेस करती थी, फिर देख सकते हैं बढ़कर 1500, फिर 1800, लगातार हर क्वार्टर की बात करें तो बिजनेस बढ़ते हुए देखने को मिला। फिर 2000, 2400, 2500 आप बोल सकते हैं लगातार हर क्वार्टर बढ़ते हुए देखने को मिला। बस बीच में आप बोलेंगे कि सर बीच में गिरते हुए देखने को मिला था। तो फ्रेंड्स इस टाइम कोविड आया था, कोविड के कारण हर बिजनेस को इफेक्ट हुआ था, क्योंकि ये आपको पता है इसेंशियल चीज़ें में नहीं आती थी, जिस कारण से इनकी शॉप्स बंद रही थी। तो डेफिनेट इन इनका बिजनेस अब बढ़ने हुए देखने को मिला। तो देख सकते हैं कंपनी का बिजनेस all time high के आसपास चल रहा है। तो देख सकते हैं जो कंपनी की सेल्स है वो चार हजार करोड़ का बिजनेस देखने को मिला। इसके पहले कभी कंपनी का इतना बड़ा बिजनेस नहीं हुआ था। तो देख सकते हैं कंपनी की सेल्स भी ग्रोथ करते हुए देखने को मिल रही। मार्जिन की बात करें थोड़ा मार्जिन अप गिरते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो बात करें इस टाइम के 16 परसेंट के आसपास के मार्जिन देखने को मिल रहे हैं, बट ये बढ़ भी जाएंगे और कंपनी की सेल्स बढ़ेगी तो डेफिनेट कंपनी के मार्जिन ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाते हैं। नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का नेट प्रॉफिट भी देख सकते हैं, पहले जो कंपनी 250 करोड़ था, फिर 300, फिर 380 और अभी की बात करें 400 करोड़ के आसपास का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो अच्छी बात है, जितना ज्यादा नेट प्रॉफिट बढ़ेगा तो डेफिनेट शेयर होल्डर को ही उसका बेनिफिट्स देखने को मिल जाता है। बात करेंगे कंपनी की सेल्स ग्रोथ की तो देख सकते हैं 10 साल में करीब 11 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल रही है और 5 साल में 8 परसेंट की। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें, प्रॉफिट में अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रही है, 17 और 8 के आसपास देखने को मिल रही है। तो इसी टाइप से कंपनी का अगर बैलेंस शीट चलते हैं तो कंपनी के रिजर्व की बात करें तो कंपनी के पास करीब इक्कीस सौ करोड़ के रिजर्व देखने को मिल रहे हैं। वो कर्जे की बात करें तो एक सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कर्जा, मतलब कर्जा बहुत ही कम है कंपनी के ऊपर, तो कभी भी वो डेट फ्री कर सकते हैं। बात करेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो प्रमोटर करीब 47.50 की होल्डिंग रखते हैं। डी एफ I S की बात करें 20 परसेंट के आसपास की होल्डिंग देखने को मिलेगी। मगर डी एस की बात करें तो डी एस स्टॉक में बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टेड है, वो देख सकते हैं करीब 23 परसेंट के आसपास की होल्डिंग रख रहे हैं और लगातार ग्रोइंग मैटर में देखने को मिला। जो देख सकते हैं लास्ट टाइम सितंबर 2019 में जो डीएस 10 परसेंट के आसपास की होल्डिंग रखते थे, वहां से उन्हें लगातार हर क्वार्टर में माल खरीदने की पूरी पूरी कोशिश करी और अभी की बात करें 22 परसेंट से ज्यादा की होल्डिंग देखने को मिल रही है। पब्लिक की बात करें 11 परसेंट के आसपास की होल्डिंग है। तो कंपनी के चलते चार्ट पैटर्न में, जिससे आपको और भी क्लियर हो जाएगा कि कंपनी का बिजनेस में किस टाइप से चार्ट्स में अप्स एंड डाउन्स देखने को मिल जाते हैं। तो बात करेंगे कंपनी का अभी की प्राइस की, तो बारह सौ चालीस रुपए के आसपास कल मतलब फ्राइडे के दिन पॉइंट थ्री वन परसेंट की गिरावट देखने को मिली। पांच दिन में बात करें तो पांच दिन में स्टॉक ने भयंकर रिटर्न दिए, करीब दस परसेंट के आसपास के रिटर्न बन दिए। एक महीने की बात करें तो एक महीने में साढ़े चार परसेंट के रिटर्न, छह महीने की बात करें सत्रह परसेंट, एक साल की बात करें तो एक साल में भी स्टॉक ने अच्छे रिटर्न दिए, आठ साढ़े आठ परसेंट के आसपास के रिटर्न दिए। बट कंपनी का चार्ट पैटर्न देख सकते हैं तो बीच में कितनी ज्यादा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, स्टॉक कहां से कहां तक आ गया था। तो इस टाइप से रिस्क भी देखने को मिल जाता है। तो जरूर इस रिस्क को भी आप कंपेयर किया देख सकते हैं। कंपनी में जब सत्रह जनवरी 2022 को कंपनी ने all time high लगाया था तेरह सौ रुपए के आसपास का। वहां से कंपनी में जो प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली वो स्टॉक करीब चौंतीस परसेंट डाउन देखने को मिला। और स्टॉक का प्राइस आपको बता देता हूं, करीब ये नौ सौ रुपए के भी नीचे आते हुए देखने को मिला। तो सोच सकते हैं कि कंपनी में जब भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी तो भयंकर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जाती है। तो स्टॉक को कब बाय करना चाहिए? तो फ्रेंड्स, स्टॉक को जब भी गिरावट देखने को मिले तब आपको थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। मेरे पास भी स्टॉक नहीं है, मैं इसको वॉच लिस्ट में ऐड करके रखा हूं कि अगर अभी मार्केट में क्या है, थोड़ा आपको देखने को मिलेगा नेगेटिव बात चल रही है कि मार्केट थोड़ा नीचे जाने की कोशिश कर रहा है, तो ऐसे स्टॉक को आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जो लॉन्ग टर्म में आपका पैसा अच्छे बना सके। तो बात करें 5 साल में 70% के आसपास के return दिए। अगर मैक्सिमम की बात करूं, कंपनी मैक्सिमम में बहुत ही अच्छे मतलब छत्तीस हजार परसेंट के return दिए। बट कंपनी का चार्ट पैटर्न भी देखेंगे तो उसी टाइप्स में वॉलेटिलिटी देखने को मिल जाएगी। तो देख सकते हैं अप्स एंड डाउन देखने को मिलेगी। कोविड के बाद की बात करें तो कोविड के बाद कंपनी ने ढाई सौ परसेंट से ज्यादा के return दे चुका है। तो सोच सकते हैं स्टेप्स के रिस्क भी देखने को मिल जाते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो के थ्रू आपके पूरे डाउट्स क्लियर कर दिए। और कोई क्वेरी हो तो जरूर कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो we will on the video. Thank you, bye bye.